नमस्कार, INBCN NEWS के प्रदेश की खबरों में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। डालते एक नजर प्रदेश की खबरों पर। रात के समय घर में घुसकर सोने चांदी के कीमती आभूषणों पर हाथ साफ करने वाले चोर को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। अपराध की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक पन्ना धर्मराज मीना द्वारा अज्ञात आरोपी की तलाश, पतारसी एवं गिरफ्तारी हेतु पुलिस अधीक्षक पन्ना के निर्देशन अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक बी के एस परिहार एवं गुनौर पुलिस पीयूष मिश्रा के मार्गदर्शन एवं थाना प्रभारी गुनौर उपनिरीक्षक एपी सिंह बघेल के नेतृत्व में एक पुलिस टीम का गठन किया गया। उक्त पुलिस टीम द्वारा पुलिस अधीक्षक पन्ना द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए अपराधियों का पता लगाने के एवं माल बरामदगी हेतु किए गए प्रयास एवं संभावित स्थानों पर आरोपियों की तलाश की गई। पुलिस टीम द्वारा साइबर सेल पन्ना की मदद से संदेही व्यक्तियों के बारे में जानकारी एकत्रित की जाकर संदेही व्यक्तियों पर और उनके गतिविधियों पर नजर रखने हेतु मुखबिर तैनात किए। उक्त संपूर्ण कार्रवाई में थाना प्रभारी गुनौर उपनिरीक्षक एपी सिंह बघेल, उपनिरीक्षक मेघा मिश्रा एवं पुलिस की टीम उपस्थित थी। INBCN NEWS के लिए पन्ना से कैलाश पांडे की रिपोर्ट। फिरियादी द्वारा थाना शाहनगर में रिपोर्ट की गई ट्रैक्टर क्रमांक एम पी इक्कीस ए बी ग्यारह शून्य दो पावर ट्रक नीले सफेद रंग का एवं ट्रॉली पुरानी इस्तेमाली हल्के नीले रंग की कोई अज्ञात चोर ने रात में चुरा कर ले गए। फिरियादी की रिपोर्ट पर थाना शाहनगर में अज्ञात आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया है। उक्त अपराध की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक पन्ना धर्मराज मीना द्वारा अज्ञात आरोपी की तलाश, पतारसी एवं गिरफ्तारी हेतु पुलिस अधीक्षक पन्ना के निर्देशक अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक बी के एस परिहार एवं पुलिस पवई रक्षपाल यादव मार्गदर्शन एवं थाना प्रभारी शाहनगर निरीक्षक हरि सिंह ठाकुर के नेतृत्व में एक पुलिस टीम का गठन किया गया। उक्त टीम ने उपनिरीक्षक रवि सिंह जादौन को प्रभारी बनाया। जाकर मामले के खुलासा हेतु प्रयास किए गए। उक्त पुलिस टीम द्वारा पुलिस अधीक्षक पन्ना द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए अज्ञात आरोपियों का पता लगाने एवं चोरी गए ट्रैक्टर एवं ट्रॉली की बरामदगी के हेतु लगातार संभावित स्थानों पर आरोपियों की तलाश की गई। पुलिस टीम द्वारा साइबर सेल पन्ना की मदद से संदेही व्यक्तियों के बारे में जानकारी एकत्रित की जाकर संदेही व्यक्तियों की गतिविधियों पर नजर रखने हेतु मुखबिर तैनात किए गए। साइबर सेल एवं मुखबिर सूचना के आधार पर पुलिस टीम को जानकारी मिली। दो संदेही व्यक्ति चोरी गए ट्रैक्टर एवं ट्रॉली को बेचने की फिराक में है। पुलिस टीम द्वारा मुखबिर सूचना को आधार मानते हुए ग्राम खड़ौला थाना कुठला जिला कटनी से दो संदेही व्यक्तियों को पुलिस टीम द्वारा पकड़ा जाकर नाम पता पूछा गया तो जिनके द्वारा आप अपने नाम पता पुलिस को बताया गया। पुलिस टीम द्वारा चोरी गए ट्रैक्टर एवं ट्रॉली के संबंध कड़ाई से पूछताछ किए जाने पर आरोपियों द्वारा चोरी करना स्वीकार किया गया। पुलिस द्वारा चोरी किया गया ट्रैक्टर एवं ट्रॉली कीमत छह लाख रुपए आरोपियों से जब्त किए गए। INBCN NEWS के लिए पन्ना से कैलाश पांडे की रिपोर्ट।
प्रदेश के खबरों में मध्य प्रदेश की खबरों के बाद रुख करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों की ओर। उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में चिकित्सा क्षेत्र में सरकार की मंशा के अनुरूप काम करते हुए प्रदेश सरकार के राज्य मंत्री विजय कश्यप, राजस्व एवं बाढ़ नियंत्रण मंत्री ने रोटरी क्लब के माध्यम से लगाए गए शिविर का शुभारंभ किया।
आपको बता दें कि जनपद हापुड़ के थाना देहात क्षेत्र के ग्राम असोड़ा में रोटरी क्लब द्वारा अस्पताल के सहयोग से जनता को बेहतर स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से एक शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में पहुँचे उत्तर प्रदेश सरकार के राजस्व एवं बाढ़ नियंत्रण राज्य मंत्री विजय कश्यप ने पहुंचकर तिरंगा चौक पर शहीदों के सम्मान में शहीदों की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर स्वास्थ्य चिकित्सा शिविर की फीत काट कर शुभारंभ किया। इस अवसर पर INBCN NEWS से बात करते हुए राज्य मंत्री कश्यप ने कहा कि रोटरी क्लब सदैव चिकित्सा के क्षेत्र में आगे बढ़कर लोगों को बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए निःशुल्क कैंप का आयोजन करता रहा है। इसी कड़ी में आज भी रोटरी क्लब द्वारा जनपद के एक बड़े अस्पताल के सहयोग से शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें सभी प्रकार के रोगियों की जांच की जा रही है, तो वहीं योग्य एवं अनुभवी डॉक्टरों द्वारा मरीजों को उचित उपचार बताते हुए जन सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। रोटरी क्लब द्वारा किया गया यह कार्य बहुत ही सराहनीय है। इससे गरीब मजदूर परिवारों को स्वास्थ्य के क्षेत्र में अत्यधिक लाभ प्राप्त होगा।
रोटरी क्लब हापुड़ और आरोग्य आरोग्य हॉस्पिटल हापुड़ के द्वारा यहाँ पर एक चिकित्सा शिविर का आयोजन किया गया है। उसमें आसपास के क्षेत्र से आए हुए लोगों का डॉक्टर लोग फ्री इलाज कर रहे हैं। काफ़ी मात्रा में यहाँ पर आज बीमार लोग आए हैं और एक अच्छा कार्य रोटरी क्लब हमेशा से ही करता रहा है और यहाँ असोड़ा गांव में भी आज उनके माध्यम से जो शिविर लगा गया है, अच्छा प्रयास है। मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं रोटरी क्लब और आरोग्य हॉस्पिटल के लिए।
INBCN NEWS के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।
मथुरा धर्मनगरी वृंदावन में कुंभ क्षेत्र में शनिवार को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और पुलिस के बीच भिड़त हुई, जहां संघ के एक पदाधिकारी को पुलिस मारपीट करने का मामला सामने आया, तो वहीं चुंगी चौराहा पर युवकों ने पुलिस कर्मियों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा। आरएसएस, भाजपा और हिंदूवादी संगठन के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं को कोतवाली में जमावड़ा लग गया। कार्यकर्ताओं ने पुलिस प्रशासन के विरोध में जमकर नारेबाजी की।
तो वहीं चुंगी चौराहा पर युवकों ने पुलिस कर्मियों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा। आरएसएस, भाजपा और हिंदुवादी संगठन के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं का कोतवाली में जमावड़ा लग गया। कार्यकर्ताओं ने पुलिस प्रशासन के विरोध में जमकर नारेबाजी की। शनिवार को आरएसएस के जिला प्रचारक मनोज कुमार कुंभ क्षेत्र के देवरहा घाट पर यमुना में स्नान कर रहे थे। बताया जा रहा है कि वह रेलिंग को पार कर यमुना स्नान कर रहे थे। वहां तैनात पुलिस कर्मियों ने रेलिंग पार कर यमुना में जाने से मना किया। इसी बात को लेकर पुलिसकर्मी और संघ पदाधिकारी के बीच नोकझोंक हो गई।
आरोप है कि यहाँ तैनात पुलिसकर्मियों ने संघ पदाधिकारी के साथ मारपीट कर दी। इसकी भनक लगते ही कुछ ही समय में संघ एवं भाजपा कार्यकर्ता कुंभ क्षेत्र में बड़ी संख्या में पहुँचे। सीओ सदर और मेला प्रभारी भी मौके पर पहुँच गए। दोनों ही पक्ष कोतवाली पहुँच गए, जहाँ भाजपा जिला अध्यक्ष मंजू शर्मा, नगराध्यक्ष संघ के स्वयंसेवक, विश्व हिंदू परिषद कार्यकर्ता सहित हिंदुवादी संगठनों के दर्जनों लोग कोतवाली में जमा हो गए। उन्होंने पुलिस प्रशासन के विरोध में प्रदर्शन कर रोष व्यक्त किया और आरोपी पुलिस कर्मियों के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की मांग की है। इस गहमागहमी में चुंगी चौराहा पर तैनात दो पुलिस कर्मियों को हिंदुवादी संगठनों के कार्यकर्ताओं ने दौड़ा दौड़ा कर पीटा। चुंगी चौराहा पर जमकर हंगामा हुआ। पुलिस कर्मियों से हुए मारपीट के बारे में जब जिला अध्यक्ष मधु शर्मा से संघ के पदाधिकारी मनोज जी के साथ पुलिसकर्मियों ने जो अभद्रता की है, उन पुलिसकर्मियों के विरुद्ध में सख्त कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। वहीं उन्होंने पुलिस से मारपीट करने के मामले को कहा कि पुलिस से मारपीट करने वाले संगठन के कार्यकर्ता नहीं है, वह कोई और है। विश्व हिंदू परिषद बच्चू सिंह का कहना है कि कुंभ क्षेत्र में आरएसएस के पदाधिकारी के साथ मारपीट और अभद्रता करने वाले के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। इस संबंध में पुलिस अधिकारियों से बात की जा रही है। INBCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।
प्रदेश के खबरों में वक्त हो चला है यही रुकने का। ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार।